StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अक्सर आप देखते होंगे कि भारत की तरफ से पाकिस्तान के खिलाफ स्टेटमेंट जारी किया जाता है कि किसी भी देश को अपने जमीन पर टेररिस्ट को पनाह नहीं देना चाहिए। हम सबको पता है कि पाकिस्तान ने कई दशकों से कोशिश किया है कि पाकिस्तान की तरफ से स्टेट स्पॉन्सर्ड Terrorism एक प्रकार से भारत के अंदर फैलाया जाए, लेकिन आज हालत दूसरी हो चुकी है। यहां पर आप एक स्टेटमेंट पढ़िए, देखिए ये स्टेटमेंट क्या कहता है। No country will be allowed to provide sanctuaries and facilitation to terrorist and it reserves all rights in that respect to safeguard her people. मतलब कि अपने लोगों की सुरक्षा के लिए यहां पर उसके पास सारे अधिकार हैं कि वो देश जो चाहे वो कर सकता है। सोचिए इस तरह की स्टेटमेंट कभी भारत दिया करता था और अभी भी देता रहता है पाकिस्तान के खिलाफ, लेकिन आज सिचुएशन ये आ चुकी है कि पाकिस्तान जो सोचता था कि वो अपनी जमीन पर लगातार टेररिस्ट को पालेगा और उसको कुछ नहीं होगा, लेकिन आज आप देख सकते हो पाकिस्तान इसको लेकर बहुत परेशान है, क्योंकि जो Taliban है, जिसको कहा जाता है पाकिस्तान के अंदर तहरीके Taliban पाकिस्तान, वो एक बहुत बड़ा खतरा बन गया है। और इसी की वजह से जब अफगानिस्तान के अंदर 2021 में Taliban ने कैप्चर किया था तो पाकिस्तान बहुत खुशी मना रहा था। पाकिस्तान सोच रहा था कि जो इंडिया का करा कराया सब कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर बना बनाया अफगानिस्तान के अंदर है वो सब कुछ खत्म हो गया। भारत का जो दबदबा बन रहा था अफगानिस्तान के अंदर, लोगों के अंदर जो एक प्रकार से उत्साह दिख रहा था भारत के प्रति, वो सब कुछ खत्म हो जाएगा Taliban के आने से। लेकिन आज मुश्किल से लगभग डेढ़ साल होने जा रहे हैं और आप देख सकते हो सिचुएशन यह है कि पाकिस्तान और Taliban एक दूसरे के दुश्मन बन गए हैं एक प्रकार से। तो इसी को मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। यहां पर एक बड़ी खबर यह आई है कि पाकिस्तानी एयरफोर्स ने लॉन्च किया है air strike against Taliban in Afghanistan. तो इसको समझेंगे क्योंकि यहां पर पाकिस्तान ने ऑफिशियली ये कहा है कि हमने नहीं किया है, लेकिन ये खबरें सामने आई हैं, इसको डिटेल से जानेंगे। और ये जो रिटर्न ऑफ Taliban टेरर है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, कैसे हुआ, क्यों आखिरकार Taliban राइज हो रहा है अफगान पाकिस्तान के अंदर, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप प्रीलिम्स 2023 की तैयारी कर रहे हो तो हमारा जो एस आई पी प्लस का प्रोग्राम है जो कि स्पेसिफिकली प्रीलिम्स के ऊपर फोकस करता है ताकि आपका प्रीलिम्स क्रैक हो सके, उसका जो एडमिशन है वो आपका कल क्लोज हो जाएगा। ये जो पूरी बैच है दोस्तों वो कल से ही स्टार्ट हुई है, अभी अभी आपके पास टाइम है कि आप इसके अंदर एनरोलमेंट करा सकते हैं, या फिर अगर आप 2024 के लिए पूरी प्रिपरेशन चाहते हैं UPSC की, ये भी ले सकते हैं। इन सभी के लिए आपको सिर्फ हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, वहां पर कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव, ताकि ये जितने भी कोर्सेज हैं, चाहे UPSC का फाउंडेशन हो, प्रीलिम्स का बैच हो या फिर एनसीईआरटी का कोर्स हो, सिर्फ कम दाम पर आपको मिलेगा by using the code Ankit live. इसके अलावा और अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए यहां पर national security committee meeting conduct कराई गई थी पाकिस्तान के द्वारा, ताकि जिस प्रकार से Terrorism फैल रहा है पाकिस्तान में उसको कैसे रोका जाए। लेकिन उसके जस्ट बाद यहां पर खबर यह आई है कि पाकिस्तान की जो एयरफोर्स है उन्होंने एयर स्ट्राइक किया है अफगानिस्तान के बॉर्डर पर। मतलब पाकिस्तान अफगानिस्तान का अगर आप बॉर्डर देखोगे, इनफैक्ट ये आप देख सकते हैं यहां पर कई सारे प्रोविंस हैं। ध्यान रखिएगा जो तहरीके Taliban पाकिस्तान है ना, जो टीटीपी कहा जाता है, जिन्होंने बहुत कोहराम मचा रखा है पूरे पाकिस्तान में, उनका जो मेन गढ़ है वो आपको नॉर्थ वेस्टर्न साइड देखने को मिलेगा, ये जो खैबर पख्तूनख्वा आपको देखने को मिलता है। तो बताया ये अभी के लिए जा रहा है कि पाकिस्तानी एयरफोर्स ने जो अफगानिस्तान के अंदर ये वाला जो प्रोविंस है नंगरहार प्रोविंस, ये आप देख रहे हो ना, अब ये नंगरहार प्रोविंस बेसिकली मैं आपको बताऊं तो ये अगेन आप देखिए यहां पर ये पेशावर जो आप देख रहे हो ना, उसके जस्ट वेस्टर्न साइड में यहां पर यही है आपका नंगरहार प्रोविंस, ठीक है। तो वहीं पर ये बॉर्डर एरियाज पर बताया जा रहा है कि पाकिस्तानी एयरफोर्स ने कई सारे स्ट्राइक किए हैं ताकि जो टीटीपी के ठिकाने हैं, क्योंकि पाकिस्तान अभी आरोप ये लगा रहा है कि जो टीटीपी वाले लोग हैं, तहरीके Taliban पाकिस्तान वाले, उनका उनको एक प्रकार से अफगानिस्तान के अंदर पनाह मिल गई है। तो ये लोग क्या करते हैं कि अफगानिस्तान पाकिस्तान के अंदर आते हैं, यहां पर अटैक वगैरह करते हैं और फिर छुपने के लिए अफगानिस्तान में चले जाते हैं, ठीक है। क्योंकि आपको समझना है जो अफगानिस्तान के अंदर इस समय Taliban की सरकार है और ये जो तहरीके Taliban पाकिस्तान है, वो एक ही सिक्के के दो पहलू हैं आप कह सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली ये जो टीटीपी है वो बनाया ही गया था Taliban के चीफ के द्वारा 2008 के समय। तो ये ऐसा हम बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं कर सकते। लेकिन आपको पता ही है कि जो पाकिस्तान था उसको हमेशा से भूत सवार था कि भाई कश्मीर का मुद्दा उठाया जाए, भारत को कैसे हराया जाए। उसने अपने डेवलपमेंट के बारे में कभी नहीं सोचा, उसने अपने प्रगति के बारे में नहीं सोचा, उसने भारत को हराने के लिए जैसे तैसे, चाहे वो Terrorism के मा, के माध्यम से कराया जाए, जो भी कराया जाए, उसने वो चाल चली। लेकिन आज के डेट में पाकिस्तान के ऊपर उल्टा उसका असर देखने को मिल रहा है, आप यूं समझ सकते हैं। और इसके साथ साथ यहां पर यह भी बताया जा रहा है कि जो बॉर्डर एरिया है, ये जो नंगरहार प्रोविंस मैंने आपको बताया, नंगरहार ये जो प्रोविंस है और ये जो खैबर पख्तूनख्वा ये जो पूरा इलाका है पेशावर के पास, ये जो बॉर्डर है, इस बॉर्डर एरिया को कहा जाता है, यहां पर आप देख सकते हो, it is known as Torkham border. Torkham border पर भी कई सारे फाइटिंग हुई है पाकिस्तानी फोर्सेज और Taliban के बीच में। और इसमें लगभग यहां पर जब जब ये पूरा शेलिंग वगैरह हो रहा था, फाइट चल रही थी, तो यहां पर एक अफगान सिटीजन्स की भी मृत्यु हो गई, पाकिस्तानी जो ऑफिसर है उसको भी चोट लगी। लेकिन यहां पर एक और जगह है साउथ वजीरिस्तान में तनई रीजन, वहां पर ग्यारह जो तहरीके Taliban पाकिस्तान के फाइटर्स हैं उनको मार गिराया है पाकिस्तानी फोर्सेज ने। और इसके साथ साथ इस तरह के कई सारे जो लड़ाइयां हैं वो पूरे आपका जो बॉर्डर एरिया है यहां पर ड्यूरंड लाइन जिसको कहा जाता है अफगानिस्तान और पाकिस्तान का, वहां पर आपको देखने को मिलेगा। लेकिन एक्चुअली यहां पर अगर आप एक्चुअल जो ऑफिशियल फिगर देखोगे, ऑफिशियल जो यहां पर बयान आया है पाकिस्तान की फॉरेन ऑफिस से, उन्होंने कहा है कि देखिए ऐसा कोई भी पाकिस्तान की तरफ से एयर स्ट्राइक नहीं किया गया। मतलब देखो ऑब्वियस सी बात है, यहां पर अगर पाकिस्तान एयर स्ट्राइक करेगा अफगानिस्तान के अंदर तो ऐसा तो है नहीं कि पाकिस्तान उसको खुलेआम बताएगा। पाकिस्तान क्या चाहता है, पाकिस्तान Taliban के साथ भी रिलेशन अच्छा चाहता है और वो चाहता है कि ये जो टीटीपी है, जो तहरीक Taliban पाकिस्तान है, वो भी खत्म हो जाए। तो वो पाकिस्तान दोनों दोनों चीज करने की कोशिश कर रहा है, जो कि बहुत मुश्किल होने वाला है। तो लेट्स सी वो क्या होता है। लेकिन यहां पर खबर यही आई है कि पाकिस्तान ने अपनी एयर फोर्सेस को अपने बॉर्डर के अंदर रहते हुए ही यहां पर एयर स्ट्राइक किया है अफगानिस्तान के अंदर, ताकि जो टीटीपी के ठिकाने हैं उसको खत्म किया जाए। कुछ वैसा ही जैसा कि आपको याद आ रहा होगा कि भारत ने जो बालाकोट स्ट्राइक वगैरह किया था, तो हम तो बेसिकली क्या है कि जो एलओसी है उसको भी पार कर गए थे, अंदर चले गए थे और वहां पर जाकर हमने स्ट्राइक किया था, ठीक है। तो कुछ वैसा ही सिनेरियो लगभग आपको देखने को वहां पर मिलेगा। अभी के लिए पाकिस्तान ने उसको रिजेक्ट किया है कि हमने नहीं किया, लेकिन एक्चुअल कई सारे जगहों से जो मीडिया में रिपोर्ट्स हैं वो आई हैं कि जी किया गया है ये, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि ये Taliban रिटर्न है क्या? देखो यहां पर आपको एक चीज समझने की जरूरत है कि जब भी Taliban स्ट्रांग होता है अफगानिस्तान के अंदर, जैसे 1996 से 2001 के बीच में, ठीक है, जब अफ, जब अफगानिस्तान के अंदर Taliban की सरकार थी, तो उस समय भी जो Taliban है एक प्रकार से वो भी एक्टिव हो गया था पाकिस्तान में, बहुत से लोगों को मारा जाता था, राइट। तो एक प्रकार से इस समय वापस से ये जो तहरीके Taliban पाकिस्तान है, एक प्रकार का आउटफिट कह सकते हो Taliban का ही, ऑल्दो ये अपने आप को इंडिपेंडेंट एंटिटी बताते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इनको पूरा सपोर्ट मिलता है Taliban से। तो यहां पर ये लोग अब वापस से पाकिस्तान को उसी दिशा में ले गए हैं। ऑल्दो जो 20 साल पहले हालत थी पाकिस्तान की, कुछ वैसा अभी तो नहीं है, लेकिन कुछ उसी प्रकार का धीरे धीरे सिचुएशन आपको देखने को मिलेगा। और इसकी वजह से प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि जो एक्सपेक्टेशन था पहले पाकिस्तान का कि पाकिस्तान और Taliban दोनों साथ में मिलकर काम करेंगे, अब वैसा नहीं देखने को मिल रहा है। क्योंकि अभी मैं आपको कुछ कुछ दो, दोनों के द्वारा जो स्टेटमेंट दिया गया था सेकेंड ऑफ जनवरी को, मैं मैं आपको बताता हूं। आपको सबसे पहले याद होगा कि जब Taliban ने कैप्चर किया था अगस्त के महीने में, आई थिंक आपको याद होगा शायद पंद्रह अगस्त का दिन है वो, पंद्रह अगस्त जब हम इंडिपेंडेंस डे मनाते हैं, तब यहां पर Taliban ने पूरी तरह से कैप्चर कर लिया था अफगानिस्तान के अंदर, अटैक कर दिया था एक प्रकार से। और उसके अगले महीने पंद्रह सितंबर को आपको याद होगा कि पाकिस्तान के जो आईएसआई डीजी हैं, इनका नाम है फैज हामिद, हामिद लेफ्टिनेंट जनरल फैज हामिद, ये बेसिकली पहुंच गए अफगानिस्तान के अंदर। और ये इमरान खान की सरकार थी उस समय, आपको याद होगा। और इस तरह से चाय का कप पकड़े हुए थे और मतलब बहुत शोबाजी की जा रही थी एक प्रकार से। और ये बयान दे रहे थे अफगानिस्तान के मीडिया को कि देखिए आप चिंता मत करिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा, पाकिस्तान आपका पूरा सपोर्ट कर रहा था। तो आप सोचिए सितंबर 2020 और आज लगभग 13-14 महीने होने जा रहे हैं। इन 13-14 महीने के अंदर क्या-क्या बदला है? आज सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान के जो होम मिनिस्टर हैं राना सनाउल्लाह, वो थ्रेटन कर रहे हैं कि वो अफगानिस्तान के अंदर घुसकर यहां पर Taliban के ऊपर अटैक करेंगे। एक वो दिन था और आज एक ये दिन है। आप सोचिए ये सिचुएशन है। इनफैक्ट Taliban की तरफ से एक बड़ा ही चौंकाने वाला भी पिक्चर सामने आया था। Taliban मॉक कर रहा था पाकिस्तान को ये पिक्चर दिखाकर। आपको याद होगा 93,000 जो पाकिस्तान के लोग हैं उन्होंने सरेंडर किया था अब बांग्लादेश के अंदर, वो पिक्चर सबको याद है। तो वो पिक्चर डालकर अभी दो दिन पहले यहाँ पर जो हामिद यसीर है जो कि Taliban को रिप्रेजेंट करते हैं, उन्होंने ये ट्वीट किया था। तो ये सिचुएशन हो गया है। क्वेश्चन ये है कि टीटीपी जो तहरीक Taliban पाकिस्तान लगातार अटैक कर रहा है पाकिस्तान में, वो लगातार आगे कैसे बढ़ता जा रहा है? इसका मेन कारण है कि जब से Taliban ने कैप्चर किया है अफगानिस्तान के अंदर, इनको एक प्रकार से मजबूती मिल गई है नॉर्थ वेस्ट ट्राइबल एरियाज में। मतलब ये जो ट्राइबल एरियाज आप देख रहे हो ना, खैबर पख्तूनख्वा वाला, यहां पर ये इनका एक स्ट्रांग होल्ड है तहरीक Taliban पाकिस्तान का। तो एक्चुअली में 2021 में जब ये पूरा प्रकरण हुआ था, Taliban ने कैप्चर किया था, तो एक तरफ इमरान खान की सरकार थी, वो इस विक्ट्री को कह रहे थे कि ये तो इस्लाम की जीत है अमेरिका के ऊपर। आपको याद हो ना वो जो जो स्टेटमेंट आया था इमरान खान का कि वो इस्लाम की जीत है जो अफगानिस्तान में हुआ है। और दूसरी तरफ यहां पर कई सारे और लोग थे जो ये सोच रहे थे कि अब मौका आ चुका है कि यहां पर जो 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 स्ट्रिक्ट शरिया रूल है वो पाकिस्तान में भी इंप्लीमेंट किया जाएगा। मतलब Taliban के रिटर्न होने से हर कोई अपने अपने आप से इंटरप्रिटेशन निकाल रहा था कि हम ऐसा करने वाले हैं। लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसे भी लोग थे जैसे कि जावेद बाजवा जो चीफ थे, आर्मी चीफ थे पाकिस्तान के, आपको याद होगा उस समय, उनका ये कहना था देखिए ये जो Taliban का रिटर्न हुआ है वो कहीं ना कहीं पाकिस्तान के लिए सही नहीं है। और और भी कई सारे मॉडरेट वॉइसेस थे पाकिस्तान के अंदर जो यहां पर वार्निंग दे रहे थे इमरान खान सरकार को कि Taliban के आने से ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में कोई शांति आ जाएगी, यहां पर उल्टा पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा Terrorism और ज़्यादा फैल सकता है। क्योंकि उस समय क्या हुआ था कि जब Taliban आया था काबुल के अंदर, उन्होंने बहुत सारे जो प्रिजनर्स थे जिनको बंद किया हुआ था अफगान के जेलों में, काबुल के जेलों में, उनको रिलीज कर दिया गया और वो लोग बेसिकली फिर पहुंच गए पाकिस्तान में। और वही कारण है कि आज आपको इस तरह का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। और बताया ये जा रहा है कि जो तहरीक Taliban पाकिस्तान है उन्होंने अपना खुद का एक टैक्स जो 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 रूल है पूरा वो लेकर आ गए हैं। वहां पर लोगों को बोला जा रहा है कि आप अपनी जो बियर्ड है, दाढ़ी दाढ़ी है, उसको मत कटाइए, ठीक है। तो इस तरह के कई सारे आपको प्रॉब्लम्स, चुनौतियां देखने को मिलेगी। तो फाइनली कंक्लूजन क्या निकलता है? कंक्लूजन यही है कि जैसा पाकिस्तान सोचा था Taliban के आने से कि उसको उसके लिए अच्छा होगा और भारत के लिए नुकसान होगा, अब सिचुएशन बहुत ज़्यादा उल्टा हो चुका है। Taliban और पाकिस्तान एक प्रकार से एक दूसरे के बहुत बड़े दुश्मन बनते जा रहे हैं लगातार। एंड let's see आगे किस तरह से चीज़ें टर्न आउट होती हैं। बट I hope कि इस वीडियो के माध्यम से जो प्रेजेंट सिचुएशन है, क्या हो रहा था, वो आपको एकदम क्रिस्टल क्लैरिटी मिली होगी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखो क्या बता सकते हो, अभी रिसेंटली उड़ीसा के जो गंजम जो एरिया है ना, गंजम डिस्ट्रिक्ट, ऋषिकुल्या, वहां पर जो वर्ल्ड की हाईएस्ट फ्लाइंग बर्ड है बार हेडेड गूस, ठीक है, वो रिसेंटली स्पॉट की गई थी। क्या आप बता सकते हो ये कौन से रीजन की नेटिव है, कहाँ कहाँ से बिलोंग करती हैं जो बर्ड्स हैं, कहाँ से आई हैं? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC प्रीलिम्स की अगर आप तैयारी करो 2023 का, this is the best chance for you, क्योंकि कल इसके अंदर एडमिशन क्लोज हो जाएगा। Use the code Ankit live ताकि आप इसके अंदर एनरोलमेंट करा सकें। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।